जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों Realme 12 Pro series काफी दिनों से चर्चा में थी और फाइनली दोस्तों ये लॉन्च हो चुकी है। इनफैक्ट दोस्तों Realme 12 Pro को हम पिछले सेवन डेज से कंटिन्यूअसली यूज कर रहे हैं और इसके regarding A to Z deep में सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। हमारे पास है दोस्तों इस मोबाइल का सबमरीन ब्लू कलर जो कि काफी बढ़िया लगता है। इनफैक्ट ये मेरा फेवरेट भी है, हो सकता है आपका भी हो। साथ ही में इससे मिलता जुलता कलर का टी शर्ट भी मैंने पहना हुआ है। ये वीगन लेदर डिजाइन के साथ में आता है और ये पहले वाले वीगन लेदर से बहुत ज्यादा अलग है दोस्तों। इसमें वीगन लेदर के साथ में हाई एंड सिलिकॉन का भी मिक्सअप किया गया है। इसी वजह से दोस्तों ये काफी ज्यादा स्मूथ एंड सिल्की फील होता है। अगर आप इस तरह से इसे रखेंगे तो इसमें आप खो जाएंगे।
बड़ा हरामी हो बेटा।
इस तरह से अगर आप मोबाइल में बात कर रहे हो तो कोई भी बंदा बिना पूछे आपसे नहीं रहेगा कि भैया आप कौन सा मोबाइल यूज कर रहे हो। इस, इस डिजाइन को French watch maker Olivier Savio ने बनाया है जो कि
ब्रांडेड वॉच जैसे रोलेक्स वगैरह के लिए।
डिजाइन वगैरह बनाते हैं। और यहाँ पे दोस्तों फाइनली काफी बढ़िया डिजाइन निकल के आता है। गोल्डन की एक लाइन यहाँ पे जाती हुई दिखती है और ये राउंड लेके एक रिंग बनाती है और बीच में दोस्तों आपको सनबर्स्ट डिजाइन मिलता है। जब भी लाइट इसमें पड़ता है ये काफी अच्छे तरीके से रिफ्लेक्ट होता है। ओवरऑल यहाँ पे वीगन लेदर के साथ ये जो ओवरऑल डिजाइन है ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा प्रीमियम लगता है। प्रीमियम डिजाइन वाले इस गोले के अंदर तीन कैमरा फिट किए गए हैं जिसमें primary sensor Sony IMX 882 वाला 50 मेगापिक्सल OIS EIS camera है। इसके बाद यहाँ पे टेलीफोटो लेंस का सपोर्ट मिल जाता है जो कि सोनी IMX 709 32 मेगापिक्सल का कैमरा, जिसपे 2x ऑप्टिकल जूम के साथ साथ 4x इन सेंसर जूम का सपोर्ट मिल जाता है। साथ ही में 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है। डिजाइन और कैमरे की तो बात हो गई, बट ऐसा नहीं कि डिस्प्ले में ये मोबाइल पीछे हो जाए। यहाँ पर दोस्तों कर्व डिस्प्ले का सपोर्ट मिलता है। ये 6.7 इंचेस का FHD plus 120 hertz refresh rate वाला डिस्प्ले है। आप देख सकते हो चारों तरफ से काफी ज्यादा पतले बेजल्स के साथ में आता है। ओवरऑल यहाँ पे व्यूइंग एंगल काफी बढ़िया लगता है क्योंकि ये कर्व डिस्प्ले के साथ काफी ब्राइटर डिस्प्ले के साथ आपको मिलता है। वैसे डिजाइन दे दिया तो ऐसा नहीं है कि परफॉर्मेंस यहाँ पे कम कर दिया। यहाँ पे दोस्तों रिसेंटली लॉन्च है स्नैपड्रैगन 6 Gen 1 वाला प्रोसेसर मिलता है जिसका एंटूटू बेंचमार्क स्कोर 5-6 लाख के आसपास हो जाता है। ये भी काफी तगड़ा प्रोसेसर है। वैसे बैटरी इसमें 5000 mAh की मिलती है और 67 वॉट की सुपर वुक चार्जिंग मिलती है। इतना ही नहीं दोस्तों, इस प्रीमियम डिजाइन के साथ साथ ये मोबाइल IP65 रेटिंग के साथ भी आता है। तो आ जाते हैं इसके प्राइस में। प्राइस यहाँ पे अभी तक मुझे नहीं पता है, बट अगर हमारे अकॉर्डिंग हम बोले तो इसका जो प्राइस है बीस बाईस हजार रुपए के अंदर आ सकता है इसका बेस वेरिएंट। वैसे जो भी इसकी रियल प्राइसिंग होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी सारी डिटेल मिल जाएगी। इस मोबाइल में और भी फीचर्स भर भर के पड़े हुए हैं जिसके बारे में जानना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। डिटेल में हम सारी जानकारी आपके लिए लेके आ गए। थोड़ा सा लंबा हो सकता है, टाइम टाइम मैंने वीडियो में प्रोवाइड कर दिया है, जरूर से यूज करिएगा। तो दोस्तों चैनल पर सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों की Quick Unboxing कर लेते हैं, देखते हैं बॉक्स में क्या मिलता है। कुछ टिपिकल इस तरह का येलो बॉक्स आपको देखने को मिलता है Realme 12 Pro 5G device. Back side में बहुत सारे स्पेसिफिकेशन है, डिटेल में हम इसके बारे में बात करेंगे। चलिए फटाफट से पहले देखते हैं। बॉक्स में आपको ये सारी चीज़ें मिलती है। सबसे पहले मैनुअल बुक मिलता है, सिम इजेक्टर टूल मिलता है, बढ़िया क्वालिटी का बढ़िया टीपीओ कवर केस मिल जाता है। साथ ही में एक तगड़ी सी चार्जिंग केबल मिल जाती है और एक तगड़ा सा चार्जर मिलता है, 67 वॉट का यहाँ पे चार्जर दिया हुआ है। इसके अलावा दोस्तों यूवी ग्लो स्क्रीन प्रोटेक्टर अगर आप अपने मोबाइल में अप्लाई कर रहे हो तो उसके पहले ये सारे स्टिकर लगाने के लिए यहाँ पे दिए हुए हैं। ये रहा दोस्तों finally Realme 10 Pro 5G device. Back side का लुक देखते से ही काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है, लगता है यार कि काफ़ी मेहनत की हुई डिज़ाइन में। पीछे की तरफ आपको नीचे यहाँ पे रियलमी की ब्रांडिंग मिल जाती है और ये यहाँ पे वीगन लीदर डिज़ाइन के साथ में आता है, बट पहले वाले से ये काफ़ी अलग है। यहाँ पे high end silicone material use किया गया है, इसके साथ ये काफ़ी सिल्की फील होता है। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे सेंटर से जो स्ट्रिप लाइन गई है ये भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। दूर दूर तक यहाँ पे फिंगरप्रिंट के नामो निशान आपको बिल्कुल भी फ्यूचर में देखने को नहीं मिलेंगे। काफ़ी रफ यूज़ भी अगर आप करते हो तो कोई दिक्कत नहीं जाएगी। गोल्डन स्ट्रिप सीधे जाके मिलती है एक बड़ी सी रिंग से जो कि कैमरे के अराउंड दी गई है और इसे अगर आप देखोगे तो किसी लग्जरी वॉच से यहाँ पे कम नहीं दिखती। काफ़ी बढ़िया यहाँ पे लग्जरी वॉच टाइप का डिज़ाइन मिलता है। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपको पॉलिश सनबर्स्ट डिज़ाइन भी इसके अंदर मिलता है। जैसे ही यहाँ पे लाइट पड़ती है काफ़ी बढ़िया तरीके से रिफ्लेक्ट होता है और भी काफ़ी प्रीमियम लगता है। French luxury watch maker Olivier Sauvio जो कि स्विस ब्रांड जैसे रोलेक्स के लिए अपने डिज़ाइन देते हैं, रियलमी के साथ मिलकर इस डिज़ाइन को बनाया है और काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन यार निकल के आया है। इस डिज़ाइन के लिए एक थम्स अप तो बनता ही है। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है जिसमें primary sensor 50 megapixel Sony I M X eight eight two वाला सेंसर है जो कि ओ I S E I इसको सपोर्ट करता है। इसके बाद 32 megapixel Sony I M X seven zero nine वाला सेंसर दिया गया है जो कि टेलीफोटो लेंस है जो कि टू एक्स ऑप्टिकल जूम को सपोर्ट करता है। इतना ही नहीं, ये mobile four X in sensor zoom को भी सपोर्ट करता है। इसके अलावा यहाँ पे 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाता है। सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल सेंसर दिया हुआ है जो कि काफ़ी बढ़िया फोटोज ले लेता है। मोबाइल 8.7 एन एम थिकनेस के साथ में आता है और इसका वेट 190 ग्राम का है। फिर भी दोस्तों ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा स्लिम लगता है, काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है। यहाँ पे राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर्स के और पावर ऑन ऑफ बटन का सपोर्ट मिलता है।
यहाँ पे टॉप पोर्शन में आपको एक स्पीकर का सपोर्ट मिलता है। बॉटम में अगर हम देखें तो SIM tray, type C charging port और एक और स्पीकर का सपोर्ट यहाँ पे मिल जाता है। एंड लेफ्ट साइड आपको सारा का सारा ब्लैंक मिलता है। टॉप और बॉटम में आपको ड्यूल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिलता है जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करता है और साउंड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। मोबाइल में दो फाइव जी सिम आप यूज़ कर सकते हो, डेडिकेटेड एस डी कार्ड का ऑप्शन नहीं मिलता। मोबाइल सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ में आता है जो कि 6.7 इंचेस का एक F H D plus O L E D display है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को ये सपोर्ट करता है। इसकी टच सैम्पलिंग रेट 240 हर्ट्ज के आसपास है। बेजल्स आप देख सकते हो आजू बाजू ऊपर नीचे काफ़ी पतले बेजल्स यूज़ किए गए हैं। 93% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है। यहाँ पे दोस्तों ये जो डिस्प्ले है 950 निट्स ब्राइटनेस को सपोर्ट करता है। डे लाइटिंग विजिबिलिटी काफ़ी काफ़ी ब्राइट है, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं जाती। इसके अलावा 2160 हर्ट्ज पी डब्ल्यू डिमिंग को भी ये सपोर्ट करता है। मोबाइल में स्क्रीन प्रोटेक्टर आपको पहले से ही लगा मिलेगा और ग्लास प्रोटेक्शन के बारे में बात करें तो एजी ग्लास प्रोटेक्शन के साथ में ये मोबाइल आता है। बात करें यूट्यूब वीडियो क्वालिटी की तो 4K HDR तक का सपोर्ट मैक्स टू मैक्स आपको यूट्यूब वीडियो में मिल जाता है। कलर्स काफ़ी ज़्यादा ब्राइट निकल के आते हैं, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डिटेल्स आपको मिल जाती है। ओवरऑल दोस्तों यहाँ पे व्यूइंग एंगल भी काफ़ी बढ़िया लगता है। जब यहाँ पे आप देख सकते हो बेजल्स आपको ऊपर नीचे आगे पीछे सारे के सारे थीम मिलते हैं, तो ओवरऑल जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है ये डिसेंट ही मिलता है। इवन दोस्तों जब हम इसे टिल्ट करते हैं इस तरह से तो आप देख सकते हो ये मोबाइल जो है इसके कलर फेडेड नहीं करता है, काफ़ी बढ़िया ब्राइटर कलर निकल के आते हैं। Overall YouTube video experience, other video experience काफ़ी डिसेंट मिलता है। डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिलता है जो कि हम पहले ही बता चुके हैं। साथ में डॉल्बी एटमॉस और हाई रेस सर्टिफिकेशन के साथ में ये मोबाइल आता है। यहाँ पे दोस्तों साउंड क्वालिटी आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया निकल के आती है। जो आउटपुट है आपको काफ़ी क्रिस्टल क्लियर मिलता है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का सपोर्ट इस मोबाइल में मिल जाता है और ये मोबाइल को काफ़ी क्विकली और एक्यूरेसी के साथ अनलॉक कर लेता है। जितने भी बार हमने टैप किया फटाफट से ये मोबाइल को अनलॉक कर देता है। इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। मोबाइल Realme UI 5.0 Android 14 stable update के साथ में आता है। In fact two major update three year तक सिक्योरिटी पैच अपडेट इस डिवाइस में मिलते रहेंगे। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच अपडेट फिफ्थ दिसंबर का इस मोबाइल में मिल जाता है। हमारे पास eight G B two fifty six G B variant available है। अप टू एट जी बी तक यहाँ पे वर्चुअल रैम का सपोर्ट मिलता है। पावर की बात करें तो यहाँ पे लेटेस्टली लॉन्च हुआ Qualcomm Snapdragon six Gen one वाला four N M octa core processor मिलता है जो कि Adreno G P U seven ten पर रन होता है। एंटुटू बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हो फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड के आसपास इसका एंटुटू बेंचमार्क स्कोर आता है। जीपीयू स्कोर अगर आप देखोगे तो 95,000 के आसपास आता है। गेमिंग मल्टीटास्किंग काफ़ी बढ़िया तरीके से कर सकते हो। यूएफएस 3.1 का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे रीड राइट स्पीड भी आप देख सकते हो 78,000 के आसपास आ जाती है। इस मोबाइल में आपको 5000 एम एच बैटरी का सपोर्ट मिलता है and 67 watt super VOOC charging का सपोर्ट मिलता है। अप टू 50 मिनट ये मोबाइल फुली चार्ज हो जाता है। चार्जिंग टेस्ट भी बहुत जल्दी चैनल पे अवेलेबल हो जाएगा।
फटाफट से यूआई एंड फीचर्स के बारे में बात करते हैं। यूआई काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, Realme 5.0 Android 14 जो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फास्ट भी है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल आप देख सकते हो ओल्ड वाला ही मिलता है। यहाँ पे विंडोज़ को लिंक करने वाला एक नया ऑप्शन मिलता है। गूगल फीड का ऑप्शन आपको ओल्ड वाला ही मिलता है। Then यहाँ पे बहुत सारे ब्लूटवेयर ऐप आपको मिल सकते हैं, जिसे वन टैप पे आप इंस्टॉल करके यूआई को क्लीन कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे हॉट गेम का ऑप्शन, हॉट ऐप का ऑप्शन मिलता है। ऐप मार्केट में जाके आप इससे सेटिंग से डिसेबल कर सकते हो। इसके बाद यहाँ से गायब हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको गूगल डायलर जो है प्रॉब्लम कर सकता है, इसलिए ओ डायलर आप इंस्टॉल कर लीजिएगा प्ले स्टोर से, ये ऑटो कॉल रिकॉर्ड करता है। Then यहाँ पे लार्ज फोल्डर वाला ऑप्शन मिल जाता है जिसे आप श्रिंक भी कर सकते हैं। लॉन्ग प्रेस अगर आप होम स्क्रीन में करते हैं, यहाँ पे विजेट्स के ऑप्शन मिलते हैं सेल्फ वाले, और इस तरह से आप होम स्क्रीन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ब्लॉसम लाइव वॉलपेपर का सपोर्ट इस डिवाइस के लिए मिल जाता है। इनफैक्ट Realme 5.0 Android 14 में जितने भी स्टैटिक न्यू वॉलपेपर हैं, ये सारे वॉलपेपर आपको इस डिवाइस में मिल जाते हैं। गेम स्पेस में आपको फोर डी वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलता है, क्योंकि इसमें जो हैप्टिक फीडबैक मिलता है, इसमें आपको यहाँ से इस फोर डी वाइब्रेशन को इनेबल करना पड़ेगा। गेम स्पेस के बारे में हम गेमिंग में ज़्यादा बात करेंगे। नया वाला म्यूज़िक प्लेयर आपको मिलता है, जिसके यूआई काफ़ी ज़्यादा चेंजेस यहाँ पे देखने को मिला है मुझे। Then यहाँ पे दोस्तों आपको जो है डॉक, फाइल डॉक और रिसेंट फाइल वाला एक ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप इस तरह से रिसेंट फाइल चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर आप लॉन्ग प्रेस करते हैं फ़ोटोज़ में जाके किसी इमेज पे, तो इस तरह से आप कटआउट्स इसके बना सकते हैं, इमेज को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और इसे सेव करके अदर फील्ड में यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी यूज़फुल फीचर है। Then यहाँ पे आप एक साथ बहुत सारी फ़ोटोज़ को अगर सिलेक्ट करते हैं तो क्रिएट में आपको गिफ का ऑप्शन मिलेगा। इस तरह से आप गिफ इमेजेस बना सकते हैं और इसे भी शेयर कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। Realme 5.0 में जो AOD कस्टमाइजेशन मिलता है न्यू वाला कार्बन फुटप्रिंट का, ये सारे AOD कस्टमाइजेशन ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। इनफैक्ट मुझे कुछ नए वाले यहाँ पे फिंगरप्रिंट एनिमेशन भी देखने को मिले हैं। X axis linear vibration motor का सपोर्ट इस डिवाइस मिल जाता है। हैप्टिक फीडबैक बहुत ही मस्का है यार, अगर आप गेमिंग कर रहे हो या फिर छोटे मोटे कोई टास्क कर रहे हो तो हैप्टिक फीडबैक बहुत बहुत बढ़िया मिलने वाला है। इतना ही नहीं दोस्तों, इसे रिंगटोन के साथ आप सिंक कर सकते हो और भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको हैप्टिक फीडबैक यूज़ करने के मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको ओल्ड वाला जो ऑप्शन है हार्ट रेट मॉनिटरिंग का, ये भी मिल जाता है। और भी बहुत सारी यूआई में फीचर भर भर के पड़े हुए हैं, इस वीडियो में हम कवर नहीं कर सकते, डेडिकेटेड वीडियो जरूर से इसके लिए लेके आएंगे। नेटवर्क एंड स्टेबिलिटी चेक करने के लिए हमने जियो की फाइव जी सिम इसमें इंसर्ट की है। इंडोर आउटडोर दोनों में ही हमने इसका डाउनलोडिंग अपलोडिंग चेक किया है। एंड साथ ही में दोस्तों यहाँ पे नाइन फाइव जी बैंड का सपोर्ट मिलता है। इंडोर में भी काफ़ी बढ़िया डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड मिल जाती है फोर हंड्रेड और ट्वेंटी सिक्स एम बी पी एस के आसपास। आउटडोर में इसका रिजल्ट आपको और भी तगड़ा देखने को मिलेगा। डाउनलोडिंग स्पीड यहाँ पे सेवन हंड्रेड एम बी पी एस के ऊपर पहुँच जाती है और अपलोडिंग स्पीड भी यहाँ पे काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। तो यहाँ पे अपलोडिंग स्पीड आप देख सकते हो फोर्टी फोर एमबीपीएस के आसपास मिल जाती है। नेटवर्क में वैसे कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है, नेटवर्क स्टेबिलिटी काफ़ी बढ़िया है। और गेमिंग के बारे में बात करें तो गेम स्पेस के लेटेस्ट वर्जन का सपोर्ट इस मोबाइल में मिलता है। हैप्टिक फीडबैक जैसा फीचर इस डिवाइस में मिलता है, तो यहाँ पे फोर वाइब्रेशन का फीचर भी आप सेटिंग से इनेबल कर सकते हो, काफ़ी यूजफुल फीचर है। वॉइस चेंजिंग वाला ऑप्शन मिलता है, फ्री फायर पबजी जैसे गेमिंग के लिए ये वर्किंग करता है। एंड यहाँ पे आपको गेम फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, बट ये डिसेबल है यहाँ पे फिलहाल। सिस्टम स्टेटस का ऑप्शन भी मिलता है, जिससे आप एफपीएस वगैरह यहाँ पे चेक कर सकते हो। ग्राफिक्स देखें स्मूथ के साथ, एक्सट्रीम बैलेंस के साथ, एक्सट्रीम एचडी के साथ, एक्सट्रीम एचडीआर के साथ, एक्सट्रीम अल्ट्रा एक्सडीआर का ऑप्शन भी इस मोबाइल में मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पे जायरोस्कोप और रिवर्स जायरोस्कोप का ऑप्शन भी मिल जाता है। ये काफ़ी अच्छा जायरोस्कोप इसका वर्क कर लेता है। हमने यहाँ पे गेमिंग काफ़ी देर तक की है, आप देख सकते हो काफ़ी क्विकली, काफ़ी स्मूथली इसका जायरो वर्क करता है। इवन यहाँ पे हमने पबजी नॉर्मल गेमिंग भी करी है, काफ़ी बढ़िया तरीके से। मोबाइल का जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन सिक्स Gen 1 वाला, ये काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स करता है। टीडीएम गेमिंग वगैरह भी हमने इस मोबाइल में की है और रिस्पॉन्स हमें काफ़ी ज़बरदस्त मिला है। फ्रेम ड्रॉप वगैरह नहीं होते हैं। सिक्सटी फिफ्टी नाइन एफ तक ये मोबाइल कंटिन्यूसली वर्क करता रहता है। थ्री डी कूलिंग सिस्टम का सपोर्ट मिलता है, इसलिए गेमिंग में कोई भी हीटिंग इशू नहीं मिला है। इसका वैसे डीप रिव्यू बहुत जल्दी गेमिंग डीप रिव्यू हम करने वाले हैं, चैनल पे वीडियो अवेलेबल हो जाएगा, चेकआउट जरूर से करिएगा। वैसे फ़िलहाल के लिए यहाँ पे गेमिंग काफ़ी डिसेंट तरीके से आप कर सकते हो। कुछ कैमरा फीचर्स के बारे में बात करें तो नाइट मोड में वेरियस फिल्टर्स आपको मिल जाते हैं। फ्रंट एंड रेयर दोनों में ही आपको नाइट मोड का सपोर्ट मिलता है। इसके अलावा कुछ इस तरह से आप मून फोटोग्राफी कर सकते हो, काफ़ी डिटेलिंग के साथ आपको मून फोटोग्राफी का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है। देन दोस्तों यहाँ पे आपको स्ट्रीट मोड क्विक फोटोग्राफी के लिए मिलता है, क्विकली जूम आप यहाँ पे कर सकते हो। जर्नी, मैवरिक एंड मेमोरी जैसे यहाँ पे प्रीमियम फिल्टर मिलते हैं। वीडियो में max to max ten X digital zoom का ऑप्शन मिलता है। अल्ट्रा स्टडी का ऑप्शन आपको ten eighty P sixty F P S के लिए भी मिल जाता है, seven twenty P sixty F P S, ten eighty P sixty F P S और four K thirty F P S max to max यहाँ पे आपको रियर कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है कि अल्ट्रा स्टडी का जो ऑप्शन है टेन एटी पी सिक्सटी में मिलता है। बहुत से मोबाइल में ये वाला option ten eighty P thirty F P S पे ही दिया गया है। वैसे E I S O I S का सपोर्ट इस मोबाइल में मिल जाता है। काफ़ी अच्छे स्टेबल वीडियो आप इस मोबाइल के थ्रू रिकॉर्ड कर सकते हो।
वीडियो के लिए
वेरियस फिल्टर्स का ऑप्शन मिल जाता है। फ्रंट से आप ten eighty P thirty F P S, seven twenty P thirty F P S video record कर सकते हो। यहाँ पे अल्ट्रा स्टडी ऑप्शन नहीं मिलता। Two X in sensor zoom and four X in sensor zoom का ऑप्शन आपको फोटो के लिए मिलता है। मैक्स टू मैक्स आपको ट्वेंटी एक्स डिजिटल जूम का ऑप्शन मिलता है। मून फोटोग्राफी काफ़ी अच्छे तरीके से कर सकते हो। फ्रंट में भी आपको ब्यूटिफिकेशन के बहुत सारे और फिल्टर के ऑप्शन मिल जाते हैं। पोर्ट्रेट में आपको बुके एडजस्ट का ऑप्शन मिलता है। साथ ही में यहाँ पे टू एक्स ऑप्टिकल जूम का ऑप्शन मिलता है। इसमें thirty two megapixel telephoto lens दिया हुआ है एंड यहाँ पे काफ़ी बढ़िया पोर्ट्रेट फोटोग्राफी आप कर सकते हो।
realme 12 Pro सीरीज़ में नया कलर पिकर वाटरमार्क देखने को मिलता है, जो कि पिक्स की कलर अवेलेबिलिटी को शो करता है। ये वाटरमार्क काफ़ी बढ़िया और प्रीमियम लगता है। यहाँ पे दोस्तों आपको फ्रंट में भी बहुत सारे ब्यूटिफिकेशन और फिल्टर के ऑप्शन पोर्ट्रेट मोड में मिल जाते हैं। देन मोर के ऑप्शन में pro mode, panorama mode, high res mode, film, slow motion time lapse, long exposure dual video, text, starry mode जैसे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे लॉन्ग एक्सपोजर में अगर हम जाएँ तो इस तरह की neon photography, night light photography आप इस मोबाइल से बेहतर तरीके से कर सकते हो। इसके सैंपल भी हम आपको दिखाएंगे। स्लो मोशन आप seven twenty P two forty F P S और ten eighty P two forty F P S max to max यहाँ पे कर सकते हो। रेयर में ही आपको स्लो मोशन वीडियो का ऑप्शन मिलता है। इस मोबाइल के थ्रू आप बढ़िया तरीके के पोर्ट्रेट शॉट ले सकते हो, बढ़िया तरीके की रेयर और फ्रंट कैमरे से फोटोग्राफी कर सकते हो। चलिए फटाफट से कुछ फोटो वीडियो सैम्पल्स भी देखते हैं। तो भाई इंडोर आउटडोर सभी जगह हमने सैंपल्स लिए हैं। इनफैक्ट यहाँ पे इंडोर में भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसका टू एक्स टेलीफोटो लेंस और फोर एक्स इन सेंसर जो काफ़ी अच्छा यहाँ पे रिजल्ट दे देता है। यहाँ पे thirty two megapixel telephoto lens जो है ये आपको जो पोर्ट्रेट है ये काफ़ी बढ़िया से ले लेता है। कलर काफ़ी ज़्यादा ब्राइट्स निकल के आते हैं और यहाँ पे जो इसका अल्ट्रा वाइड है ये भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर लेता है। इसमें ट्वेंटी एक्स डिजिटल जूम का ऑप्शन आपको मिलता है जो कि इस तरह की क्लियरिटी के साथ फोटो ले लेता है। इसके अलावा यहाँ पे मून मोड 2.0 का सपोर्ट मिलता है। मून फोटोग्राफी काफ़ी बढ़िया तरीके से कर सकते हो। लॉन्ग एक्सपोजर जैसे शॉट्स भी आप इसमें ले सकते हो। नाइट मोड भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे वर्क करता है। रेयर कैमरे से, फ्रंट कैमरे से, दोनों से ही हमने यहाँ पे फोटो सैंपल्स किए। काफ़ी बढ़िया यहाँ पे नाइट मोड ऑप्टिमाइजेशन किया गया है। कुछ इस तरह की नाइट फोटोग्राफी हो जाती है। ओवरऑल यहाँ पे फोटोज़ काफ़ी बढ़िया निकल के आती है। बात करें वीडियो की तो फ्रंट कैमरे से जो वीडियो ले रहे हैं ten eighty P thirty F P S और रेयर कैमरे से ten eighty P sixty F P S में वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। वैसे हमें यहाँ पे फोर के थर्टी एफ पी एस का भी ऑप्शन मिल जाता है और अल्ट्रा स्टडी का ऑप्शन आपको ten eighty P sixty F P S में रेयर कैमरे में मिल जाता है। कलर्स काफ़ी ब्राइट निकल के आते हैं, स्टडी मोड काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको ड्यूल व्यू वीडियो वाला ऑप्शन भी मिल जाता है और ten eighty P one twenty F P S पे यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। वैसे seven twenty P two forty F P S का भी ऑप्शन मिलता है। कुछ इस तरह के स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। कैमरा काफ़ी डिसेंट वर्क करता है। टेस्ट हमने इस मोबाइल के साथ किया, जैसे एंथू बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हो फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड के आसपास आता है। इसी वाले प्रोसेसर की हमने सीपीयू थ्रोटलिंग भी चेक करो, आप देख सकते हो और क्लियर ग्राफ ग्रीन आपको देखने को मिलता है। नो थर्मल थ्रोटलिंग यहाँ पे डिटेक्ट होती है। हेड एंड बॉडी शॉर वैल्यू भी सेफेस्ट जोन के अंदर आ जाती है। वाइड वन एल वन का सपोर्ट इस मोबाइल में मिलता है। नेटफ्लिक्स, अमेजन जैसे वीडियोस आप हाई रेजोल्यूशन हाई क्वालिटी में देख सकते हो। इवन केम टू ए पी आई का सपोर्ट इस मोबाइल में मिल जाता है, जिसमें आप गूगल कैमरा इजीली तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो। गोस्ट टच, मल्टी टच इशू हमने भी इस मोबाइल में चेक किया है। ऐसे जैसा यहाँ पे कोई भी इशू नहीं मिला। इसका टच काफ़ी बढ़िया वर्क करता है। सारे ज़रूरी सेंसर जैसे gyroscope, proximity sensor, gravity sensor, geomagnetic accelerometer, ये सारे सेंसर इस मोबाइल में मिल जाते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क करते हैं।
कुछ अदर फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे L P D D R four X RAM का सपोर्ट मिलता है, U F S three point one storage का सपोर्ट मिल जाता है, ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट इस डिवाइस में मिलता है, वाईफाई 6 का सपोर्ट भी इस डिवाइस में मिल जाता है। इवन ये जो डिवाइस है आई पी सिक्सटी फाइव रेटिंग के साथ में आती है। 2 मेजर अपडेट एंड 3 ईयर तक सिक्योरिटी पैच अपडेट इस डिवाइस में मिलते रहेंगे। फाइव जी कनेक्टिविटी के लिए नाइन फाइव जी बैंड का सपोर्ट इस मोबाइल में मिल जाता है।
तो ये था दोस्तों Realme 12 Pro 5G device का एक डीप एंड डीपेस्ट रिव्यू। अगर कुछ जानकारी हमसे मिसिंग रह गई है, आपके माइंड में कोई सवाल उठ रहे हैं, तो आप सिंपली हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, जरूर से हम उसका आंसर देंगे। और अगर हम देखें तो काफी बढ़िया पैकेज यहाँ पे मिल जाता है, प्रीमियम डिजाइन तो मिलता ही है, कैमरा भी काफी बढ़िया यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, काफी अच्छी तगड़ी फोटोज आ जाती है। यहाँ पे आपको बढ़िया सा डिस्प्ले मिलता है, कर्व डिस्प्ले, और साथ ही में दोस्तों यहाँ पे बढ़िया सा जबरदस्त पावरफुल प्रोसेसर मिलता है। इसके अलावा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है। ये तीन चार चीजें हैं जो कि काफी ज्यादा अच्छी रहती है एक मोबाइल के लिए, और सारी कुछ चीजें इसमें भर भर के मिली हुई है। यहाँ पे दोस्तों अगर कुछ मिसिंग है तो आपको यहाँ पे 3.5 ऑडियो जैक मिसिंग लग सकता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप मैनेज कर लीजिएगा। अदरवाइज दोस्तों इस डिवाइस में मुझे ऐसी कोई भी खामी नहीं लगी है। दोस्तों इस मोबाइल के रिगार्डिंग और भी बहुत सारे टेस्ट वीडियोस आपको अपकमिंग इस चैनल पे मिलते रहेंगे, बहुत सारे कंपैरिजन भी हम इस मोबाइल के साथ करेंगे। आपके माइंड में क्या चल रहा है इस मोबाइल को लेके जरूर से कमेंट सेक्शन में शेयर करिएगा। कोई डाउट कोई क्वेश्चन अगेन से है आप हमें पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।